असा हेलोव फ्रेइड्स मैं हूँ आपकी होस्ट अलका और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नॉयेश्ट नाइफ लाइफ में मैं आप सभी के लिले कर आहीं एक खास प्रोग्राम के रागहा हूँ बॉलिवर्ट स्टार्स की जी नहीं बिलकुल नहीं टीवी स्टार्स की बिलकुल भी नहीं अब आप सोच रहे होंगे ना बॉलिवर्ट स्टार्स ना टीवी स्टार्स तो आकरकार हम बात किसके बारे में कर रहे हैं यहां हम बात करने वाले हैं politicians के बारे में जी हां उनके पहनावे से लेकर उनकी lifestyle से जुड़ी कुछ खास बाते पहले के time के politicians अगर आप देखते होंगे तो बड़े ही simple नज़र आते थे सादे कपडों में और सादे धोती कपड़े उनके रहते थे बड़ी ही simple सी lifestyle कह सकते हैं simple सी look में नज़र आके थे लेकिन समय बदल चुका है तो इसलिए उनका अंदाज भी बदल चुका है और आज के politicians किसी bollywood star से तो बिलकुल भी कम नहीं है जी हाँ उनके अगर lifestyle उनके पहनावे को देखे तो कही न कहीं वो थोड़ा touch आई ही जाता है कि एक personality जो दिखनी चाहिए वो personality सामने आ जाती है आज के politicians महंगे कपड़े पहनते हैं महंगी accessories carry करते हैं और ऐसे में आज हम कुछ ऐसे ही politicians के बारे में रूबा-रू करवाएंगे आपसे कि आकिरकार किसको क्या शौक है किसको किन चीज़ों का शौक है यह वो सारी ही बाते हम आप सभी को बताएंगे कि आकिरकार किस के कपड़ों में क्या बाते अलग है बिलकुल चाहे वो सुनिया घांदी की साड़ी हो या फिर प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कपड़े इन तमाम बातों पे आज हम नजर डालेंगे तो इसके लिए नजर डालिए रिपोर्ट पर पहले भार्टी नेता सिर्फ सादे भूती कुलते और सूती साड़ीयों मेरा दराते थे लेकिन वक्त पूरी तरह से बदल चुका है जै हां अब वक्त में बदलावा आएं तो जाहिर सी बात है यहां पर उनके पहनावे में भी काभी सारे बदलावाएं जी हां अब बात करें कि पहनावे में जमीन आसमान का अंतर आया है पहले के बुखावे बता देगी अब वह महंगे कपड़े और एक्सेसरीस में दिखते हैं पर साथ ही साथ आज जब बदला है तो पॉलिटीशन किसी बॉलम और स्टार से कब नहीं है पहनावे के मांगे में लाखों करोड़ों के गहने कपड़े पहनते हैं और कई बार इनके कपड़े जो सूशल मीडिया पर चप्छाओं में रहते हैं और आज हम उन्हीं कॉलिटीशन के मारे में आप सभी से जूबर रुखरमाएंगे और सबसे पहले बात करेंगे सोनिया गांधी के बारे में जी हां सोनिया गांधी योगी इंडियन नाश्नल कॉंग्रेस के मेंबर है आप सबी को बता दें कि सोनिया गांधी जो की एक पॉलिटीशियन है लेकिन यहां पर उंकी साधियां हमेशा ही चर्चाओं में रहती है हमेशा साधी कॉटन खादे की साधियों में सोनिया गांधी आपको नजर आती होंग लेकिर अगर इस साधियां आम साधियां की साधियां साधियां सभी को बता दें कि सोनिया गांधी जो साधियों में दिखती है वह बहवट रहएंगी और थास होती है सोणिया गांधी की ज्यादता किॢ़्थ दिल्ली की दिजाइनर नीरुसमार की बनाथी है और उन्की जो साडिया अक्सर मही ऋमारी के रचाइंगी सस्वति हो तर आती है वहीं अगर सोनिया गांधी की बात करें तो सोनिया गांधी भी आप साडियों में जरा जाती है आज आज अगला नाम आप सभी के लिए रहे हैं वो नाम है मायावती का जिंग मायावती जो कि बस्वा अध्यव्ष है आप सभी को बता दें कि मायावती जो कि अपनी लक्षरी लाइफ के लिए भी जानी जाती है बता दें कि दिखने में जितनी साधा वो रहती है लेकिन उनका रहने का तरीका एक दम लख्षियस है साधे कपड़ों में अक्सर नजर आने वाली मायावती का भी कोई शौक होगा वो भी अपने पहनावे को लेकर शायर आप ये बात जानते हुए सब्न कि माया बहुद्या को जूटोका शौक है जी हाँ यकीन ना सुन कर चौक गए होंगे कि आखरगार आने पिखन को जूक का शौक है बता दें कि वह अपने कपडों के साथ इतना एक्सपेरिमेंट है ऍडिकर्टी जी हाँ कपड़े घले ही हो सिंफल और सादे रखें लेकिन अपने ऐसे में आ घ्राल भी जब तो अपने कर दें कि हम आ अपको बता दें कि एन फ़रों की मांने इने जो मायावती moit concept उसे मुंबई भी कर दता है। और सथ ही सथ वही से मायावती के जो ती बार्नों के शूट भी आते थे। यकीनन मायावदी की सूतों की बारे में सुनकर आप यकीनन हैरान हो गए होंगे कि आकरगान मायावदी को भी महेंगे जूते पहनने का शौक है अगला नाम है नरेंद्रमोदी का जी हाँ फ्रिखान मंत्री नरेंद्रमोदी जो कि अपने स्टाइल और कपड़ों की वज़ा से हमेश्वादी चर्चाओं में रहते हैं नरेंद्रमोदी की बात करें तो नरेंद्रमोदी जहां अपनी राजमीती को लेकर दो चर्चाओं में पढ़े रहते हैं लेकिन इसके साथ इसाथ नरेंद्रमोदी अपने स्टाई के लिए भी जाने जाते हैं अपने कपडों की वज़ा से कई बार सुर्ख्यों में फिया चुके हैं आप सभी को बना देए कि नरीण को नोदी अपने कपडों की वज़ा से कई बार चर्चाओं में रहे हैं वेल और साथ ही साथ ये सूट काफी जादा चर्चाओं में आ गया था और साथ ही साथ बार करें प्यम मोदी के सूट के बारे में तो प्यम मोदी को लेकर पहा जाता है कि उन्होंने वो सूट सिर्फ और सिर्फ एक ही बार पहना था और खबरों की मानें तो बार में सूट की दिलानी हुई और उस सूट के जो रुपए मिले वोसे 4 करोड 21,00,00 रुपए जो की काफी बड़ी इमत है जैसे आप सभी को बता दें कि नरेज भोधी अपनी लाइस्टाइल के हालाद अचीजों के लिए भी जाने चाहते हैं कहते हैं कि नरेंद्र मोधी को उल्टी घड़ी पेहने का शौक है जी है उनको उल्टी घड़ी पेहने का शौक है और साथी साथ बास करें वो उल्टी घड़ी इसमें पहनते हैं ताकि वो लखी रहे जबनें के वाले तो नरेंद्र मोदी उल्टी काड़ी स्में पहलते हैं कि वो इसकी स्कोर्ण लगी समस्तिन और साथ ये साथ नरेंद्र मोधी की watch और pen की बात करें तो नरेंद्र मोधी एके special brand का pen और watch भी use करते हैं और साथ ये साथ अपनी lifestyle की वजां से चटाओं में रहते हैं यकीन अंद नरेंद्र मोधी के कप्ड़ों दिंदे के लेकर उनके पैरों घड़ी जो हमेशा ही हर चीज जट्चाओं में आ जाती है और नरेंद रोधी को सुन्ख्यों में ले आती है जल तो देखा आप सभी ने कि किस तरह से यहाँ पर यकीनन मोदी के सूट कर और राहूल गांधी के जैकेट के और सोनिया गांधी के साडियों के लगबख हर कोई फैन है जी हाँ अब इनके पहनावे में इतने अलग अलग तरीके इतनी अलग अलग परसनालिटी सामने निकल कर आती है जिस तरह से लोग Bollywood स्टार्स को फॉलो करते हैं अब इनके पहनावे को भी फॉलो किया जाता है जहां हमने आपको अलग-अलग politicians के बारे में रूबारो करवाया कि कैसे मायावती को जूतों का शौक है जी हां ऐसी तमाम बाते आज हमने आपको अपनी रिपोर्ट के जरीए बताएं तो ये था आज कुछ अलग आप सभी के लिए politicians से जुड़ी कुछ खास बाते हैं लेकिन आप क्या जानना चाहते हैं हमसे फिर चाहे वो Bollywood की दुनिया हो या पॉलिटिक्स की दुनिया हो या फिर टीवी की दुनिया या फिर आम दुनिया आप हमें कमेंट करकर जरूर बताएं कि आखरकार आप क्या जानना चाहते हैं तो वो हम इस प्रोग्राम में जरूर शेयर करेंगे लेकिन अभी के लिए दीजे मुझे इजाज़त और हाँ जरूर बताएं कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा और इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और भी ज़ादा इंफोर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल नेक्स्क्लाइन लाइफ को सब्सक्राइब करना ना भूले तिल देल बाबाई